नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके परिवार के अंदर। साथियों कैसे हैं आप सभी? आज हमारी साथियों एक बेसिक जानकारी के लिए आपके लिए वीडियो बनाया गया है साथियों। साथियों मंजिल मिले ये तो मुकद्दर की बात है, लेकिन हम कोशिश ही न करें ये गलत बात है साथियों, हमें कोशिश करनी है। साथियों कल आप सभी के एग्जाम है 9 तारीख को, इससे पहले साथियों एग्जाम हॉल के अंदर आपको क्या विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। OMR sheet, कई सौ साथी हैं वो पहली बार OMR sheet का, OMR sheet को भरेंगे, OMR sheet का उपयोग करेंगे, वहां आपको क्या विशेष ध्यान रखनी है, कौन सी गलती है जो आपको नहीं करनी है, ये सारी जानकारी साथियों आज की क्लास में। सबसे पहले ध्यान रखिएगा साथियों, ये आपका एडमिशन कार्ड है, ये प्रोविजनल ई, ई प्रवेश पत्र है साथियों, ये आप सभी ने प्राप्त कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक इसे नहीं प्राप्त किया तो आधी जल्दी से जल्दी से प्राप्त करके अपने पास रखें, क्योंकि कल का इंतजार न करें, आज ही सभी से admitcard को अपने पास लेकर आ जाएं। साथियों आपकी जो एग्जाम है ये वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा द्वारा की जा रही पीटीटी की एग्जाम साथियों। यहाँ आपके परीक्षार्थी के नाम लिखा जाएगा, यहाँ आपके पिता का नाम, यहाँ साथियों सा-, आपकी श्रेणी, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, यहाँ डेट ऑफ बर्थ रहेगी, यहाँ आपका स्वयं का पता रहेगा, यहाँ आपकी साथियों फोटो उपयोग की जाएगी, ठीक है। यहाँ आपके आवेदन की संख्या रहेगी, यहाँ जेंडर, यहाँ आपका रोल नंबर रहेगा। इसे अच्छे से याद करके रखिएगा साथियों, यह आपको कुछ समय बाद में ढूंढना है और ऐसे आपको अपने सफलता के लिए साथियों इसे याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। आगे देखते हैं साथियों, परीक्षा की तिथि और समय। आप सभी को पता है कि ये परीक्षा जो है वो 9 जून 2024 को, मतलब कल आपकी एग्जाम है साथियों। समय रहेगा 11 से 2 बजे तक, 11 एएम से लेकर 2 पीएम तक इसका समय है, याद, याद रखिएगा साथियों। यहाँ आपका सेंटर दे रखा है, इसमें आपको एक विशेष ध्यान ये रखना पड़ेगा कि जब आप अपने सेंटर हो, सेंटर ढूंढे, जिस स्कूल में आप सेंटर आपका आया है वहां आपको साथियों यहाँ जो परीक्षा केंद्र कोड है, जब आप सेंटर के पास जाएं तो सबसे पहले अपना जो परीक्षा केंद्र कोड है यह जरूर मिला लेना का, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कई सौ अभ्यर्थी जो परीक्षार्थी होते हैं वो केवल स्कूल का नाम ही मिलाते हैं कि स्कूल का नाम लिखा गया महात्मा गांधी स्कूल या और कोई स्कूल, हाँ भाई सेंटर मिल गया। ऐसा ना करें, सबसे पहले जाकर परीक्षा केंद्र कोड को अवश्य मिलाएं, तभी आप श्योर होना कि भाई हाँ मेरा सेंटर यही है। उसके बाद में आप वहां इंतजार करें जब आपको अंदर प्रवेश दिया जाए। तो यह गलती आप बिल्कुल मत दोहराइएगा साथियों। चलिए, और इसमें महत्वपूर्ण जानकारी साथियों, आपका जो प्रवेश पत्र है, एडमिशन कार्ड है साथियों, इसके अंदर क्या-क्या जानकारी लिखी गई है। इसमें लिखा है साथियों, परीक्षा प्रारंभ होने से पहले मतलब 11 बजे से आधा घंटा पहले आपको जाना है। कहाँ? परीक्षा हॉल के अंदर, मतलब आपकी जो एंट्री है वो 11 बजे से आधा घंटा पहले आपको एंट्री दी जाएगी। तो आपको आधा घंटे पहले आपको परीक्षा सेंटर पर पहुंचना है। आपके परीक्षा के मुख्य द्वार पर आपको आधा घंटे पहले किसी भी स्थिति में जाना है। तो आप ये गलती ना कीजिएगा कि भी 11 बजे सेंटर है तो मैं 11 बजे से 5 मिनट पहले पहुंच जाऊं, ऐसा आपको नहीं करना है। आपको ग्यारह, साढ़े दस बजे पहुंचना है हर हालत में। साढ़े दस से पहले आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, याद रखिएगा कि आप दस बजे पहुंच गए तो मुझे दे दो एंट्री, नहीं। साढ़े दस बजे शुरू होगी एंट्री, उसके बाद में चेकिंग वगैरह करके फिर अंदर प्रवेश दिया जाएगा। याद रखिएगा कि प्रवेश जो केंद्र है द्वार, वो ठीक आधा घंटे बाद में बंद हो जाएगा, तो साढ़े दस बजे तक आप हर हालत, हर हालत में पहुंच ही जाएं। परीक्षा केंद्र पर साथियों नियत समय से पूर्व आवश्यक रूप से पहुंच जाएं, क्योंकि तलाशी अभियान जो तलाशी और पहचान का कार्य किया जाएगा, आपकी जांच वगैरह की जाएगी, तो ये भी मत रखिएगा कि आप केवल आधा घंटा पहले पहुंचे, कम से कम कम से कम एक घंटे पहले पहुंचना जरूरी है साथियों। एक तरह से कम से कम एक घंटे पहले पहुंचे, क्योंकि आप 10 बजे जब लाइन में लगेंगे तो चेकिंग वगैरह होती है, तो उस दौरान आपको समय लग सकता है, क्योंकि साढ़े दस बजे बाद में क्या एंट्री होगी नहीं। तो ये अगर आप ये सोच के चलें कि भाई मुझे साढ़े दस बजे पहुंचना है, साढ़े दस बजे बाद में अंदर प्रवेश करेंगे, ऐसा नहीं है। साढ़े दस से पहले पहले आपको वहां पहुंचना जरूरी है। और मैं तो कह रहा हूं आपको कम से कम एक घंटे पहले पहुंचना जरूरी है, कम से कम। इससे पहले अगर आप पहुंच जाएं तो और भी अच्छा है। साढ़े दस बजे एंट्री दे रहे हैं तो साढ़े नौ बजे ही पहुंच जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। वहां अपनी छोटी बुक वगैरह ले जाओ, वहां कुछ याद करने के लिए नोट्स वगैरह ले जाओ, वहां याद कर लो। साथियों अपने साथ में क्या लेके जाना है, तो एक admitcard आपके पास होना चाहिए इस प्रकार का, मैंने आपको प्रारूप दिखा दिया। नीले या काले रंग की स्याही का पारदर्शी बॉल पेन जो होता है वो आपको लेके जाना है, पारदर्शी बॉल पेन जो आर पार दिखाई दे, ठीक है, इस प्रकार का, जिसका कर जो पेन जो होगा वो रंगीन का पेन नहीं होना चाहिए, पारदर्शी होना चाहिए। आजकल प्लास्टिक का आता है, कच्चे प्लास्टिक का, याद रखिएगा। ये बॉल पेन होना चाहिए नीले या काले रंग का। इसके साथ में साथियों पहचान पत्र हेतु साथियों फोटोयुक्त पहचान पत्र होना चाहिए। और इसमें जो प्राथमिकता दी गई है साथियों, ये आधार कार्ड को प्राथमिकता दी गई है। आपके पास अगर आधार कार्ड है तो जरूर जरूर ही आवश्यक रूप से आप आधार कार्ड को ही लेके जाएं। इसके अलावा मतदाता पहचान पत्र, आपका जो वोटर आईडी है वो हो, आधार कार्ड हो तो बहुत ही अच्छा है। अगर दो लेके जा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये याद रखिएगा, इसकी छाया प्रति मान्य नहीं है। अगर आप फोटो कॉपी लेके जा रहे हैं आधार कार्ड की या वोटर कार्ड की, वो मान्य नहीं रहेगी, ओरिजिनल आईडी होनी जरूरी है साथियों, याद रखिएगा। पहचान पत्र के आधार पर पहचान सुनिश्चित हो जाने के बाद में गहन तलाशी के बाद ही आपको प्रवेश दिया जाएगा। आप ये जिद नहीं कर सकते कि आपकी तलाशी न ली जाए, तलाशी ली जाएगी तसल्ली से, जितना समय लगेगा लगेगा, उसके बाद में आपको अंदर प्रवेश करने दिया जाएगा। याद रखिएगा, किसी प्रकार का मोबाइल फोन, ब्लूटूथ, किसी प्रकार की घड़ी, कैलकुलेटर, लॉन्ग टेबल, संचार का कोई भी उपकरण, किसी प्रकार का अस्त्र शस्त्र, व्हाइटनर, स्पाइड रूल मतलब जो गणितीय गणना करने के लिए ज्योमेट्री बॉक्स वगैरह, और कोई पाठ्य सामग्री, नोट्स वगैरह, किसी भी प्रकार की सामग्री को अंदर ले जाने की आवश्यकता आपकी आदे अनुमति नहीं रहेगी। और ये सारा जो है, ये आप ये मत सोच के जाइए कि मैं तो दूसरे गांव से आया हूँ, दूसरे जिले से आया हूँ, ये सारा सामान लेके चलता हूँ, रास्ते में पढ़ूंगा या मैं वहाँ पर जाकर वहाँ के जो केंद्र अधीक्षक है उनको संभाल दूंगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये सारी जिम्मेदारी आपकी रहेगी, सेंटर की कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी। ये सुरक्षित रखने का कोई व्यवस्था सेंटर पे नहीं मिलेगी, साफ साफ इसके अंदर लिखा गया है, तो आप उनके भरोसे मत रहिएगा।
आप अपने आधार पर आपको जो अच्छा लगे वो सामान ले जाइए और कोई आसपास को दुकान वगैरह है वहाँ पर आप सामान को रख दीजिए। सोशल मीडिया पर अगर कोई भ्रामक जानकारी आपको आप कहीं पर कोई डालते हैं या किसी अनुचित सामग्री का अगर प्रयोग करेंगे तो एक कानूनन अपराध है। इस ये काम करने पर आपको सजा हो सकती है, परीक्षा से आपको वंचित किया जा सकता है। अगर कोई परीक्षार्थी नेत्रहीन है तो वो कम से कम दो दिन पूर्व संबंधित केंद्राधीक्षक के पास लिखित सूचना इसकी देंगे। ऐसा मौका अब जा चुका है क्योंकि कल ही एग्जाम है। परीक्षा समाप्ति के पश्चात याद रखिएगा साथियों, जो पेपर है, बुकलेट है और जो OMR sheet है उसकी कार्बन कॉपी आपको दी जाएगी। ये आपको याद रखना है कि पेपर और कार्बन कॉपी आप साथ लेकर आएंगे। ये छूट जो है परीक्षार्थी को यहाँ पर दी गई है, इसे आप याद रखिएगा। एक साथियों इसके अंदर कई बार कई बार कई अभ्यर्थी पूछते हैं कि सर ड्रेस कोड क्या रहेगा, ड्रेस कोड, क्योंकि कई अभ्यर्थी है वो पहली बार परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं, तो याद रखिएगा अगर हो सके तो आप टी शर्ट पहन के जाएं। ये मतलब हो सके क्या है तो जरूरी है आप टी शर्ट ही पहन के जाए जिसकी बाजू यहाँ तक ही हो, ठीक है, हाफ बाजू की टी शर्ट अगर है आपके पास तो बिना कॉलर की अगर टी शर्ट है तो कॉलर बिना जो टी शर्ट होगी वो पहन के जाए। कोई भी साधारण सी चप्पल वगैरह, हवाई चप्पल होती है वह पहन लें, पजामा वगैरह। और ये याद रखिएगा कान में जो खासकर जो लड़कियां वगैरह जो हैं वो नाक में, गले में ना जो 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 अस्त्र शस्त्र इसे क्या बोलेंगे आभूषण वगैरह है, ये पहनकर न जाएं, इस बात का आप ध्यान रखिए क्योंकि वहां सब उतारवा दिया जाएगा। तो कोई भी एक्स्ट्रा सामान इस प्रकार की चीजें आप धारण न करें, अपने घर पर ही छोड़ के जाएं। अंगूठी वगैरह हाथ की ये जो सब चीजें ये वहीं घर पे ही छोड़ के जाएं। वहां दस मिनट खराब करेंगे, परीक्षा से आप झगड़ा करेंगे, उससे अच्छा है कि घर पे छोड़ के जाएं और अपना दिमाग जो है वो परीक्षा में लगाएं, अन्य स्थान पर न लगाएं। ठीक है, ये आप सभी को पता है कि पीटीटी एग्जाम के अंदर साथियों प्रश्न और अंक है, प्रत्येक प्रश्न है वो तीन अंक का रहेगा, सभी को पता है साथियों। मानसिक क्षमता के 50 प्रश्न है, डेढ़ सौ अंक आपको प्राप्त होंगे। शिक्षण अधिगम के साथियों 50 प्रश्न, डेढ़ सौ अंक के कोई सामान्य जागरूकता और भाषा के भी पचास पचास प्रश्न है और इनके अंक भी डेढ़ सौ समान अंक है, मतलब प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है। अब आपको यहाँ सबसे पहले क्या करना चाहिए साथियों, आपको ऐसा लगे कि मैं इस सब्जेक्ट में ज्यादा माहिर हूँ, भाषा के अंदर ज्यादा माहिर हूँ, तो सबसे पहले उसी सब्जेक्ट को करना, उसी विषय को करना जिसमें आपको लगे कि मुझे ज्यादा दक्षता है। क्योंकि अगर आप हार्ड सब्जेक्ट को पहले करेंगे तो उसमें उलझ जाएंगे, समय आपका अधिक लग जाएगा। इसलिए याद रखिएगा आपके पास केवल तीन घंटे का समय है जिसका आप अच्छी प्रकार से उपयोग करें, जो सरल है, क्योंकि आपने पढ़ा है शिक्षण अधिगम में जो शिक्षण की विधि है सरल से कठिन, हमेशा पहले सरल विषय को आप कीजिएगा, उसके बाद में कठिन विषय की ओर आपको जाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये और बता दूं इसके अंदर साथियों नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखना। तो कोशिश कीजिएगा कि सारे प्रश्न आप करें, ठीक है, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मैं यहाँ लिख देता हूं।
नहीं है। ठीक है, इस बात का आप याद रखिएगा। तो सारे प्रश्न करने हैं आपको और थोड़ी फुर्ती के साथ में करना है, ये याद रखिएगा कि प्रश्न छूट ना जाए। ये साथियों एक OMR sheet की कॉपी मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि कई अभ्यर्थी पहली बार OMR sheet का सामना करेंगे। यहाँ साथियों आपके नाम भरना आपको, यहाँ जो सब्जेक्ट जो एग्जाम है उसका आपको भरना पड़ेगा साथियों। यहाँ रोल नंबर भरना है, जैसे आपने सात नंबर भर दिया, भर दिया तो यहाँ सात नंबर को आपको गोला काला करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ सात लिखा है, उसके नीचे कई ऐसे जहाँ सात लिखा आपके जहाँ नंबर है सात, वहां जाकर साथियों आपको उसको अच्छे प्रकार से काला कर लेना है। आंसर में भी ऐसा करना है, ऐसा सब्जेक्ट कोड होगा, उस पेपर पे लिखा होगा सब्जेक्ट कोड, या आप टीचर की मदद लेके कर सकते हैं। ये याद रखिएगा साथियों, इसमें कोई भी काट छाट नहीं होनी चाहिए। कोई भी काट छाट अगर हो गई तो यह आपकी गलती होगी, काट छाट नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ अगर कोई गलती आपने कर दी तो उसका भुगतना आपको पड़ेगा साथियों, टीचर को नहीं भुगतना पड़ेगा। इसलिए इसे सावधानी से भरें। जो जो आदेश, जो जो इंस्ट्रक्शन इसमें दिए होंगे वो सारी चीजें आपको करनी है। अगर समझ में नहीं आए तो पहले आप टीचर से सलाह ले लीजिएगा, टीचर से पूछ लीजिएगा। उदाहरण के रूप में यहाँ साथियों ए बी सी डी जो दिया होगा ये गोल में दिया होगा, ऐसे आपसे पूछा जाए, आपको जब लगे कि डी उत्तर करना है तो यहाँ ये मत कर देना कि डी इसमें सही होगा, टिक नहीं लगाना वहां पर। एक तो याद रखिएगा उसको पूरा गोला करना है, पूरा काला होना चाहिए वो, ठीक है। और अगर जो गोला आप कर रहे हो साथियों, ये भी याद रखिएगा कि ये पूर्ण रूप से काला होना चाहिए, बीच में आपको इसको सफेद भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये जो चीजें हैं साथियों ये कोई इंसान काम नहीं करता। यहाँ सारी चीजें जो है वो टेक्निकल तरीके से कंप्यूटर द्वारा जांच की जाती है। तो पूर्ण रूप से गोला का काला करना है, इससे बाहर भी नहीं जानी चाहिए कोई लाइन, और यहाँ को छोड़ना भी नहीं है। इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना है साथियों। ये OMR sheet की कॉपी है, इसके द्वारा यहाँ साथियों आपको सिग्नेचर करना है। यहाँ यहाँ तो होंगे साथियों सिग्नेचर, यहाँ तो परीक्षक जो होगा, जो टीचर होगा वो साइन करेगा, और यहाँ आपको साइन करना, वहाँ लिखा होगा। इस OMR sheet की एक, एक केवल, केवल ये कार्बन कॉपी है जिस, जिससे आप समझ सकें साथियों। आप सभी को साथियों बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। कल का पेपर जो हो वो आपका अच्छा हो और आपके माता पिता ने जो सपने उनके आंखों में जो सपने आपके लिए, उन सभी सपनों को आप पूरा कर सकें, इसी आशा और उम्मीद के साथ में साथियों धन्यवाद।